नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे farmer choice यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अभी मैं हूं अपने फार्म पर। इस तरफ से आपको मैं बताता हूं, ये फार्म है अपना। और दोस्तों, आज हमारे फार्म पर नई milkingmachine आई है, तो अनबॉक्सिंग तो मैंने कर दी है। अब मैं आपको बताता हूं कि कौन सी milkingmachine आई है और किस तरह की milkingmachine आई है और मंगवाने का कारण क्या है, वो भी आज की इस वीडियो पर बताऊंगा। तो आप बने रहे इस वीडियो में आखिरी तक। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप हमारा यूट्यूब चैनल पहली बार देख रहे हैं, सब्सक्राइब करना ना भूलें, पास वाली घंटी जरूर से दबाएं। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब आपको हम milkingmachine बताने वाले हैं। तो ये रही हमारी milkingmachine. दोस्तों, ये है Delmer Group की, ये देख सकते हो कुछ इस तरीके की मशीन है और काफ़ी कॉम्पैक्ट मशीन है, आप पूरी देख सकते हो यहाँ पर। अब आप सोचते होंगे कि हमें अपने फार्म पर milkingmachine लाने की जरूरत क्या पड़ी। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ कारण बताता हूँ। जैसे कि आपको पता ही होगा कि कोविड आया था इस बार, तो क्वालिटी काफ़ी मैटर करती है फार्म्स में। दूध की अगर आपको क्वालिटी बढ़ानी है तो आपको मशीन से मिल्किंग करनी होगी। तो इसीलिए मैंने एक कारण तो यही रखा कि मुझे क्वालिटी इंप्रूव करनी थी अपने फार्म पर और दूध की क्वालिटी खास तो, तो इसीलिए मैंने ये milkingmachine मंगवाई है। और दूसरा कारण क्या रहता है, कई बार हमारे जो लेबर रहते हैं जो यहाँ पर काम करते हैं वो छुट्टी पर चले जाते हैं, तो उस टाइम पर हमें इस मशीन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, तभी मैंने इस मशीन को परचेज़ किया। ये देख सकते हो कुछ इस तरह की पूरी मशीन है हमारी। दोस्तों, अब मैं आपको इस मशीन की कुछ खास बात भी बताने वाला हूँ। और अगर आप milkingmachine खरीदने का सोच रहे हैं तो इस वीडियो को आप आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि मैं इस मशीन के ऊपर आपको टेन परसेंट डिस्काउंट हमारे चैनल की ओर से आपको इस मशीन पे दिलवाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, अब आपको इस मशीन की पूरी डिटेल बताता हूं। तो चलिए अब इस मशीन की आप डिटेल भी देख लीजिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इस मशीन की मोटर मोटर से स्टार्ट करेंगे। तो इसके अंदर आपको 0.75 एचपी की मोटर दी गई है। यहाँ पर आप देखोगे तो प्रेशर के लिए मीटर दिया गया है, जो कि आपको फोर से सिक्स के बीच में मेंटेन करना रहता है। पूरी मशीन आप देख सकते हो यहाँ पर। यहाँ पर आपको टायर्स भी दिए गए हैं। सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि मानो अगर आपको एक गाय से दूसरी गाय के पास में अगर आपको ये मशीन ले जानी हो तो आप इस तरह से इसे कुछ कर सकते हैं। तो इसमें टायर लगे गए हैं, ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। यहाँ पर आपको ऑन ऑफ करने का स्विच दिया गया है और ये रहा इसका कुछ इस तरह का हैंडल आपको मिलता है। और दोस्तों ये इलेक्ट्रिक है तो इसके लिए आपको केबल भी इसमें दी गई है, तो ये आप लगा सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर ऑयल टैंक है छोटा सा, जिसमें मैंने ऑयल फिल कर दिया, तो यहाँ से फिल होता है। फिर अब मैं आपको बताता हूँ इसमें जो टंकी है ये आपको मैंने बता दी, जैसे कि ये तीस लीटर की टंकी है। यहाँ पर आपको पल्सेटर दिया गया है, ये आपका क्लस्टर है और ये आपके लाइनर है। तो क्वालिटी कहीं ना कहीं बहुत अच्छी है इस मशीन की। अब दोस्तों, इस milkingmachine के बारे में आपको खास खास चीज़ें बताना चाहता हूँ, जैसे कि इसकी क्वालिटी क्वालिटी काफ़ी शानदार दी गई है। आप छोटे से छोटा पार्ट देख लीजिए इस मशीन में या फिर बड़ा पार्ट देख लीजिए, क्वालिटी में कहीं भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। इसके टायर्स भी आप देखेंगे तो काफ़ी हेवी टायर है। पूरी मशीन की क्वालिटी बहुत ज़ोरदार है। और ये तो कहीं ना कहीं कहना ही पड़ेगा कि अच्छा काम किया है कंपनी ने, ताकि क्वालिटी अच्छी मिले। ये देख सकते हो, इसका हैंडल आप देख लीजिए, पूरी मशीन हेवी लगती है।
और कहीं भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया। इसका क्लस्टर भी आप देखोगे तो काफ़ी प्रीमियम सा लगता है। ये देखिए, इसके लाइनर अगर आप देखेंगे तो क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। अब दोस्तों हम इसको प्रैक्टिकल भी करके देखेंगे। हमारे यहाँ पर आपको पता ही है काऊ सही सही, तो लाइव मिल्किंग करके आपको दिखाने वाला हूँ इस मशीन से। तो अब मैंने आपको इस मशीन के बारे में सारी डिटेल लगभग लगभग बताई दी है। उसके बाद भी अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप इन नंबर पर कंपनी से कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। वैसे ये छोटे फार्मर्स के लिए बनाई गई है। अगर आप आपके पास में 10 से 15 गाय भैंस हैं तो आप इस मशीन को बड़े आराम से यूज़ कर सकते हैं। छोटे और मीडियम फार्म्स के लिए स्पेशल ये मशीन डिज़ाइन की गई है। और दोस्तों सबसे खास चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप इस मशीन को ख़रीदना चाहते हैं तो मैंने यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल दी गई है कंपनी की, तो आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और एक चीज़ आप ज़रूर से ध्यान रखिएगा, हमारा ज़रूर से आप बताइएगा कि हम farmer choice के रेफरेंस से आए हैं, तो आपको टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट हमारी ओर से आपको मिलने वाला है इस मशीन के ऊपर। तो आप चेक करना ना भूलें इस मशीन को। और बाकी पूरी डिटेल तो मैंने आपको बता ही दी इस मशीन की। अब दोस्तों, अब मैं इसकी लाइव मिल्किंग हमारे फार्म की काउस के ऊपर इस मशीन को ट्राई करने वाला हूं, तो देखते हैं किस तरह का रिजल्ट मिलता है। और वो वीडियो भी काफ़ी जल्द आने वाली है। तब तक के लिए अपना प्यार और सपोर्ट हमारे चैनल पर बनाए रखें। दोस्तों मैं मिलता हूं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।